बाला कोट एर स्ट्राइक और सर्जिकल स्ट्राइक के बावजूद पाकिस्तान अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहा जब मुकश्मीर स्ट्रेमशी 370 हटाए जाने के बाद से बौखलाए पाकिस्तान ने एलोसी के पास मुवेबल आतंकी ट्रेनिंग कैम्प परना है इन मुवेबल ट्रेनिंग कैम्प ने जमाए इसलामी, जैशे मोहमद, लशकर तयब और हिजबुल मुजाइद दीन के खूंखार आतंकीों को ट्रेनिग जा रही है पाकिस्तान के मुवेबल आतंकी कैम्प की तस्वीरे भी सामने आई है इस तस्वीर में जमाए इसलामी, जैशे मोहमद, लशकर तयब और हिजबुल मुजाइद दीन के खूंखार आतंकी नजरा रहे है इस मुवेबल आतंकी ट्रेनिग कैम्प अगस्थ महिने से शुरू किया गया है जिसको आतंकी संगठन जमाते इसलामी लीट कर रही है सूपरों के मताबिक लीपा, कालू, काचरबान, लॉंचिंग पैट पर करीब 220 आतंक्यों का जम घट लगा हुआ है इनमें से P.O.K के लीपाफ लॉंचिंग पैट पर एक सो से ज्यादा आतंकी मौजून है बताया जा रहा है कि ये आतंकी भारत में घुस पैट की फिराक में है सुरक्षाई जिंच्यों को मिली जानकारी के मताबिक विख गुल मुजाइद भी उनके कमांडर शमसेर खान को आतंकीों की घुस पैट की जिम्यदारी भी गई है तो सितंबर के आखरी सफ़ता या फिर अक्टूबर के शिरुआत में आतंकीों को लॉंच करेगा इसके अलावा पाकिस्तान की सूपिया एजंसी में भी वजीरिस्तान में आतंकीों की भूरती करने का टार्गेट पिक्स किया है